नमस्कार बच्चों, आज हम करेंगे भाषा अभ्यास में पाठ दो, ठीक काम करें। प्रश्न नंबर एक, पाठ ठीक काम करें के आधार पर दिए गए शब्दों में उचित मात्रा लगाकर लिखिए। अब हम इन सब में मात्रा लगाकर इन शब्दों को पूरा करेंगे। आप मेरे साथ साथ इन शब्दों को पढ़ेंगे और लिखेंगे। रमश, रमेश, राज, राजू, गता, गीता, महन, मोहन, छलका, छिलका, यहाँ यहाँ, कांटा कांटा, दवाई दवाई, फ़सल, फिसल, खन, खून। जब चोट लग जाती है तब खून निकलता है ना। प्रश्न नंबर दो, सही शब्द चुनकर खाली जगह में लिखिए। रमेश ने बहुत सुंदर फूल देखा या देखे? देखे। रमेश ने बहुत सुंदर फूल देखे। राजू डैश अंगुली में कांटा चुभ गया। राजू की अंगुली में कांटा चुभ गया। गीता ने अंगुली डैश दवाई लगा दी। गीता ने अंगुली पर दवाई लगा दी। हमें बड़ों डैश आदर करना चाहिए। हमें बड़ों का आदर करना चाहिए। मैं गलत काम डैश करूँगा। मैं गलत काम नहीं करूँगा। प्रश्न नंबर तीन, शब्दों को चित्रों से मिलाइए। अब आप इन चित्रों को ध्यानपूर्वक देखिए और हम इन शब्दों को पहले पढ़ेंगे। लगाई, लगा, तोड़ा, पहना, फिसला। लगाई, क्या लगाई? दवाई। लगा, क्या लगा? कांटा। तोड़ा, क्या तोड़ा? फूल। पहना, क्या? चश्मा। फिसला, कौन? बूढ़े बाबा फिसल गए।
प्रश्न नंबर चार, दिए गए शब्दों में सही जगह पर चंद्रबिंदु या अंग की मात्रा लगाइए। करूँगा करूँगा, चंद्रबिंदु। फेंकूँगी, चंद्रबिंदु। अंगुली, अंग की आवाज़, अंगुली। सुंदर, पाम, चंद्रबिंदु। अब क्या बन गया बोलो? करूँगा, फेंकूँगी, अंगुली, सुंदर, पाम। प्रश्न नंबर पाँच, बगीचे में बहुत से फूल लगते हैं, किन्हीं चार फूलों के नाम लिखिए। अब आप सब बच्चे फूल देखते हो ना, मुझे नाम बताइए फूलों के। नंबर एक, गुलाब। नंबर दो, कमल। नंबर थ्री, गेंदा। नंबर चार, सूरजमुखी। अब हम इनको पढ़ेंगे। गुलाब, कमल, गेंदा, सूरजमुखी। प्रश्न नंबर छः, दिए गए फूल में से विपरीत शब्द निकालकर पत्ती में लिखिए। अब ये आपको ये पत्तियाँ दिखाई दे रही हैं और ये फूल है। पहले हम इन शब्दों को पढ़ेंगे। जोड़ना, गलत, शाम, जवान। अब ठीक, अब ठीक का विपरीत शब्द क्या होगा? ढूंढो इसमें से। ठीक, गलत। बूढ़ा, अब बूढ़ा का विपरीत शब्द बूढ़ा, जवान। तोड़ना, तोड़ना का विपरीत शब्द जोड़ना। तोड़ना, जोड़ना। सुबह, अब सुबह का विपरीत शब्द शाम। अब हम इनको पढ़ेंगे। ठीक, गलत, जवान, बूढ़ा, तोड़ना, जोड़ना, शाम, सुबह। प्रश्न नंबर सात, पिछले सप्ताह आपने कौन सा अच्छा काम व बुरा काम किया लिखिए। अब आपने अच्छा काम क्या किया? पौधों में पानी दिया। तो हम लिखेंगे, मैंने पौधों में पानी डाला। और बुरा काम आपने क्या किया? मैंने मम्मी का कहना, मैंने मम्मी का कहना नहीं माना। अब आप इस पाठ को ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे और अपनी कॉपी में पूरा करेंगे। धन्यवाद।